Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित राजस्थान पटवारी भर्ती परीक्षा 2021 के नवीनतम पाठ्यक्रम के अनुसार मॉडल पेपर की टेस्ट सीरीज शुरू की गई थी, जिसमें आज मैं आपको दोस्तों मॉडल पेपर नंबर 10 है वो करवा रहा हूँ। इससे पहले दोस्तों अपन ने नौ मॉडल पेपर हैं वो कंप्लीट पढ़ लिए हैं। अगर आपने नहीं देखे हैं तो आप प्ले लिस्ट में जाइए, वहां पे आपको फोल्डर मिल जाएगा राजस्थान पटवारी टॉप 25 मॉडल पेपर के नाम से वहां फोल्डर बना हुआ है, तो आप वहां जाके पिछले जो मॉडल पेपर का टेस्ट है वो अवश्य दें। परीक्षा में जाने से पहले जरूर टेस्ट देकर जाना है, हूबहू आपको ऐसा ही पेपर है वो परीक्षा में देखने को मिलेगा। Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का अपना इसमें पहला प्रश्न। देखिए, भारत में पोषण आहार के बारे में जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से 13 अप्रैल 2021 को शुरू की गई किस पहल का आदर्श वाक्य उत्तम आहार उत्तम विचार है? बताइए। भारत में पोषण आहार के बारे में जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से 13 अप्रैल 2021 को शुरू की गई किस नई पहल का आदर्श वाक्य उत्तम आहार उत्तम विचार है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, वो है अपना इसमें कौन सा, तो वो है आहार क्रांति। तो इसमें बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, आहार क्रांति। आगे देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा विश्व जल दिवस के अवसर पर शुरू किया गया जल शक्ति अभियान कैच the rain कब तक चलाया जाएगा? बताइए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा विश्व जल दिवस के अवसर पर शुरू किया गया जल शक्ति अभियान कैच the rain कब तक चलाया जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें 22 मार्च से 30 नवंबर 2021 तक। 22 मार्च दो 22 मार्च से लेके 30 नवंबर 2021 तक ये दोस्तों जल शक्ति अभियान यानी कि कैच the rain चलाया जाएगा। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, संयुक्त राष्ट्र द्वारा जारी विश्व प्रसन्नता रिपोर्ट 2021 में भारत को एक सौ उनचास देशों की सूची में किस स्थान पर रखा गया है? बताइए। संयुक्त राष्ट्र द्वारा जारी विश्व प्रसन्नता रिपोर्ट 2021 में भारत को एक सौ उनचास देशों की सूची में किस स्थान पर रखा गया है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों एक सौ उनचालीसवें स्थान पर रखा गया है। डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, एक सौ उनचालीसवें स्थान पर भारत का नंबर है। आगे देखिए, किस वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी ने राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड यानी कि एनएसजी के महानिदेशक का पदभार 18 मार्च दो हज़ार इक्कीस को ग्रहण किया? अपने को बताना है दोस्तों, वह वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी कौन है जिन्होंने एनएसजी यानी कि राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड के महानिदेशक का पदभार 18 मार्च 2021 को ग्रहण किया है। राइट आंसर हो जाएगा वो है एम ए गणपति, तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, टोक्यो पैरा ओलंपिक 2020 में भारत ने कुल उन्नीस पदक, जिसमें से पांच स्वर्ण, आठ रजत और छह कांस्य पदक जीतकर पदक तालिका में कौन सा स्थान प्राप्त किया है? तो दोस्तों यहाँ पर टोटल पैरा ओलंपिक के अंदर दोस्तों उन्नीस पदक जीते हैं और भारत है वो तेईसवें नंबर पर आया है। पैरा ओलंपिक की बात कर रहा हूं यहाँ पे। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो है अपना इसमें देखिए ऑप्शन में यहाँ पे तेईसवां नहीं दे रखा तो आप तेईस कर लेना यहाँ पे, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा इसमें ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा तेईसवां, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें टोक्यो पैरा ओलंपिक, सॉरी यहाँ पे पैरा ओलंपिक नहीं, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ ओलंपिक दे रखा है, ठीक है। देखिए टोक्यो ओलंपिक 2020 के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? तो दोस्तों कौन सा कथन है वो इसमें सही नहीं है, टोक्यो ओलंपिक के बारे में बताया जा रहा है। देखिए दोस्तों यहाँ पे भारत के नीरज ने 87.58 मीटर भाला फेंककर स्वर्ण पदक जीता, बिल्कुल सही बात है। चेक गणराज्य के विटेजस्लाव वेस्ली ने 87.44 मीटर भाला फेंककर रजत पदक जीता, ये गलत हो जाएगा दोस्तों। मैं आपको बता दूं कि ये जेवेलिन थ्रो खेल से संबंधित है और जो दूसरे नंबर पर यानी कि रजत पदक जीता है चेक गणराज्य के दोस्तों जे वाडले जच, जे वाडले जच, ठीक है, याद रखना आपको, जच, जे वाडले जच, ये इन्होंने रजत पदक जीता है। जो यहां पर दे रखा है दोस्तों विटेजस्लाव वेस्ली, इन्होंने कांस्य पदक जीता है और ये भी चेक गणराज्य के हैं, ठीक है। तो यहाँ पर है अपने को बताना था कौन सा कथन सही नहीं है, तो बी नंबर वाला कथन सही नहीं है, बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें नीरज ओलंपिक में व्यक्तिगत स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाले अभिनव बिंद्रा के बाद दूसरे भारतीय खिलाड़ी बन गए हैं, बिल्कुल सही है। ट्रैक एवं फील्ड स्पर्धा में ओलंपिक में व्यक्तिगत स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाले नीरज चोपड़ा पहले भारतीय बन गए हैं, ये भी बिल्कुल सही है। यहां पर मैं आपको बता दूं बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए निम्न में से गलत कथन को चुनो, तो दोस्तों गलत कथन को अपने को यहाँ पर चुनना है। तो यहाँ पर देखिए द्रव्यमान एवं आयतन के अनुपात को घनत्व कहते हैं, बिल्कुल सही है। घनत्व का ऐसा ही मात्रक किग्रा प्रति मीटर है, बिल्कुल सही है दोस्तों। अपेक्षित घनत्व का ऐसा ही मात्रक किग्रा मीटर दे रखा है, जो कि अपना इसमें गलत दे रखा है। दोस्तों मैं यहाँ पे आपको बता दूं कि जो आपेक्षित घनत्व का जो एसआई मात्रक है वो कोई भी नहीं होता है, ठीक है, कोई भी नहीं होता है। तो यहाँ पर ये किग्रा मीटर है, ये होता ही नहीं है, मात्रक ही नहीं होता, तो यहाँ पे ये गलत दे रखा है। और बाकी अल्कोहल का आपेक्षिक घनत्व 0.79 है, ये भी बिल्कुल सही है। राइट आंसर इसमें सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, किसी अपारदर्शी वस्तु का रंग उस रंग के कारण होता है जिसे वह, किसी अपारदर्शी वस्तु का रंग उस रंग के कारण होता है जिसे वह, जिसे वह दोस्तों परावर्तित करता है। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, परावर्तित करता है। आगे देखिए, खाद्य संरक्षण फूड प्रोसेसिंग हेतु प्रयुक्त किया जाता है। खाद्य संरक्षण फूड प्रोसेसिंग हेतु प्रयुक्त किया जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें बेंजोइक अम्ल। बेंजोइक अम्ल ये खाद्य संरक्षण यानी कि फूड प्रोसेसिंग हेतु प्रयुक्त किया जाता है, बेंजोइक अम्ल प्रयुक्त किया जाता है। राइट आंसर इसमें डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, इसमें निम्न में से कौन सा कथन असत्य है, कौन सा कथन इसमें असत्य है वो यहाँ पर अपने को बताना है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, देखिए ऊष्मा एक ऊर्जा है जो उच्च ताप के पिंड से निम्न ताप के पिंड की ओर प्रभावित होती है, बिल्कुल सही है। तापीय स्थायी अवस्था में वस्तु का ताप समय के साथ परिवर्तित नहीं होता, किंतु अलग-अलग परिच्छेद के संगत अलग-अलग होता है, बिल्कुल सही बात है। आगे देखिए, खुरदरी सतह से विकिरण का उत्सर्जन अधिक होता है, ये भी बिल्कुल सही है। जीरो डिग्री ताप पर वस्तु ऊष्मा का उत्सर्जन नहीं करती है, ये दोस्तों नहीं गलत दे रखा है। राइट आंसर अपना इसमें डी नंबर का ऑप्शन हो जाएगा, बाकी इसमें सारे सही है। ग्यारह नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, आंतों के रोगी के निदान में, आंतों के रोगी के निदान में निम्नलिखित किरणों का उपयोग किया जाता है। तो बताइए दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन से किरणों का उपयोग किया जाता है? राइट आंसर देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक्स किरणें, अल्फा किरणें, बीटा किरणें, ठीक है, और गामा किरणें। दोस्तों यहाँ पे देखिए, जो एक्स किरणें हैं वो एक प्रकार का विद्युत चुंबकीय विकिरण है। यह चिकित्सा में आंतों के रोगों का निदान के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। राइट आंसर इसमें ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें निम्न में से किस पदार्थ की मात्रा कोशिका में सर्वाधिक होती है? राइट आंसर हो जाएगा जल। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा जल। आगे देखिए, इसमें निम्नलिखित में से वह विटामिन कौन सा है जो जल में घुलनशील नहीं है? दोस्तों जल में घुलनशील विटामिन है वो दो होते हैं, कौन कौन से? एक तो बी और एक होता है दोस्तों इसमें सी। ये दोनों दोस्तों विटामिन में घुलनशील है और बाकी सभी हैं। इसके अलावा ठीक है, जैसे कि ए डी ई के, ये क्या कौन से हैं? तो ये वसा में घुलनशील विटामिन है। तो यहाँ पर देखिए क्या पूछा है कि जल में घुलनशील विटामिन नहीं है, बी है, सी है, बी फाइव भी है, ए ये दोस्तों वसा में घुलनशील है। ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा इसका। आगे देखिए, इसको छोड़ दीजिए, ये प्रश्न थोड़ा लंबा है। आगे देखिए पंद्रह नंबर प्रश्न देखिए, एक ग्राम यूरिया को शरीर से बाहर निकालने के लिए आवश्यक पानी की मात्रा है। एक ग्राम यूरिया को शरीर से बाहर निकालने के लिए आवश्यक पानी की मात्रा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों पचास मिलीलीटर। कितनी है? पचास मिलीलीटर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, प्रकाश का कौन सा तरंगदैर्ध्य रोगाणुनाशी है? प्रकाश का कौन सा तरंगदैर्ध्य रोगाणुनाशी है? सही उत्तर हो जाएगा इसका वो है दोस्तों पराबैंगनी। डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, पराबैंगनी। आगे देखिए, इसमें चोपेन किस प्रकार की मृदा को कहा जाता है? चोपेन किस प्रकार की मृदा को कहा जाता है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें लवणीय तथा क्षारीय। चोपेन किस प्रकार की मृदा को कहा जाता है? लवणीय तथा क्षारीय को कहा जाता है। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, किस प्रकार के अपरदन को किसान की मौत की संज्ञा दी गई है? बताइए, किस प्रकार के अपरदन को किसान की मौत की संज्ञा दी गई है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों परत अपरदन। ठीक है, परत अपरदन को किसान की मौत कहा गया है। राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, देश की निम्नलिखित मिट्टियों में से किसे स्वतः कृषि मिट्टी कहा जाता है? किसे स्वतः कृषि मिट्टी कहा जाता है? ये तो सभी को पता होगा, कपास की काली मिट्टी ये सर्वाधिक उपजाऊ मिट्टी होती है। राइट आंसर इसमें सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, पौधों को सबसे अधिक पानी किस मिट्टी में मिलता है? पौधों को सबसे अधिक पानी है ये कौन सी मिट्टी में मिलता है? तो ये मिलता है चिकनी मिट्टी में, क्योंकि इसमें नमी है वो अधिक समय तक रहती है। Right answer A number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, लंबी जड़ों और नुकीले कांटों अथवा शूल युक्त झाड़ियों और लघु वृक्षों वाले आरक्षित अवरुद्ध वन सामान्य रूप से पाए जाते हैं। तो दोस्तों ये अवरुद्ध वन सामान्य रूप से कहाँ पर पाए जाते हैं? राइट आंसर हो जाएगा वो है पश्चिमी आंध्र प्रदेश में। पश्चिमी आंध्र प्रदेश में डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, पश्चिमी आंध्र प्रदेश में। ठीक है, याद रखना। आगे देखिए, सूक्ष्म सिंचाई पद्धति के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन सही है? सूक्ष्म सिंचाई की पद्धति के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन सही है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कौन सा? तो दोस्तों इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें देखिए अपने को बताना है कि कौन सा इसमें सही है, ठीक है। देखिए मृदा से उर्वरक पोषक हानि कम की जा सकती है, बिल्कुल सही है। यह वर्षाधीन खेती की सिंचाई का एकमात्र साधन है, यह गलत हो जाएगा दोस्तों, वर्षाधीन खेती की सिंचाई का एकमात्र साधन नहीं है, ठीक है। बाकी कुएं भी हैं, ठीक है, नलकूप भी हैं। आगे देखिए, इससे कुछ कृषि क्षेत्रों में भौम जल स्तर को कम होने से रोका जा सकता है, ये भी बिल्कुल सही है, ठीक है, जैसे बूंद बूंद सिंचाई प्रणाली का प्रयोग किया गया है। तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, एक और तीन इसमें सत्य हैं, बाकी और इसमें सेकंड नंबर का गलत है, सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें भारतीय संविधान के किस मौलिक अधिकार में कहा गया है कि प्रत्येक व्यक्ति को अपनी इच्छा का धर्म अपनाने, उसका प्रचार प्रसार करने का अधिकार है। भारतीय संविधान के किस मौलिक अधिकार में कहा गया है कि प्रत्येक व्यक्ति को अपनी इच्छा का धर्म अपनाने, उसका प्रचार प्रसार करने का अधिकार है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो वो है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। तो दोस्तों आपको मैं बता दूं, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है ये अनुच्छेद से ले अनुच्छेद 25 से लेके और अनुच्छेद 28 तक इसका उल्लेख मिलता है, ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। आगे देखिए, किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति वित्त आयोग द्वारा की गई प्रत्येक सिफारिश को संसद के दोनों सदनों के समक्ष विचार के लिए रखवाता है? बताइए, किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति वित्त आयोग द्वारा की गई प्रत्येक सिफारिश को संसद के दोनों सदनों के समक्ष विचार के लिए रखवाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो वो है अनुच्छेद 279, अनुच्छेद 279। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा अपना सी नंबर का ऑप्शन। क्या गलत है? बिल्कुल गलत है। देखिए अनुच्छेद 280 में तो वित्त आयोग की स्थापना की बात कही गई है, ठीक है, और अनुच्छेद 281 के अंदर ये कार्य बताया गया है वित्त आयोग का, ठीक है, कि भाई वित्त आयोग जो भी सिफारिश राष्ट्रपति को करे, राष्ट्रपति संसद के दोनों के दो, संसद के दोनों सदनों के समक्ष उसको रखवाता है। राइट आंसर इसका बी नंबर ऑप्शन हो जाएगा, अनुच्छेद दो सौ इक्यासी, टू सेवेंटी नाइन गलत है इसमें, ठीक है। आगे देखिए, भारत के उच्चतम न्यायाधीश में, सॉरी, भारत के उच्चतम न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि करने की शक्ति किसमें निहित है? सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि करने की शक्ति किसमें निहित है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों संसद में निहित है, बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर संसद में। आगे देखिए, भारतीय संविधान के अनुसार कितने प्रकार के आपातकाल का प्रावधान है? तो दोस्तों तीन प्रकार के आपातकाल का प्रावधान है भारतीय संविधान के अंदर, अनुच्छेद तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और तीन सौ साठ।
ठीक है, आपको पता चल गया होगा दोस्तों, अनुच्छेद तीन सौ बावन राष्ट्रीय आपातकाल, ठीक है, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन, सॉरी, अनुच्छेद तीन सौ बावन राष्ट्रीय आपातकाल और अनुच्छेद तीन सौ छप्पन दोस्तों राज्यों में आपातकाल लगाने का प्रावधान है और अनुच्छेद 360 ये वित्तीय आपातकाल है। तीन प्रकार का आपातकाल है। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, भारत के संविधान के अधीन आपात उपबंधों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? भारत के संविधान के अधीन आपात उपबंधों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो बताइए दोस्तों, कौन सा कथन सही नहीं है? बहुत ही अच्छा प्रश्न आप इसको कह सकते हैं। देखिए, संघ कार्यपालिका की शक्तियां राज्यों को उनकी शक्ति के प्रयोग से संबंधित निर्देश देने तक विस्तारित है, बिल्कुल सही है। संघ कार्यपालिका राज्य सरकारों के कर्मचारियों के वेतन में कटौती के संबंध में जारी कर सकती है, बिल्कुल सही है। तीसरा देखिए, भारत के राष्ट्रपति को प्राप्त आपात शक्तियां जैसी कोई शक्ति राज्यपालों को प्राप्त नहीं है, ठीक है। डी नंबर का देखिए दोस्तों, इसमें यदि किसी राज्य के राज्यपाल इस बात, इस बात से संतुष्टि है कि एक ऐसी स्थिति उत्पन्न हो गई है जहां राज्य की वित्तीय स्थिरता अथवा साख खतरे में है, तो वे राज्य में वित्तीय आपातकाल की घोषणा कर सकते हैं। ये गलत हो जाएगा दोस्तों। अपना जो डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसलिए गलत हो जाएगा क्योंकि दोस्तों ये कथन है वो सत्य नहीं है। वित्तीय आपातकाल की घोषणा है वो राष्ट्रपति करता है, ना कि राज्यपाल करता है, ठीक है। बाकी के तीनों कथन सही है, अपने को कौन सा कथन सही नहीं है वो बताना था। डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्नलिखित में से किस समिति या आयोग ने न्याय पंचायतों के गठन की सिफारिश की है? निम्नलिखित में से किस समिति या आयोग ने न्याय पंचायतों के गठन की सिफारिश की है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो वो है अशोक मेहता समिति। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, ईसा की प्रारंभिक शताब्दियों में भारत तथा रोम के बीच घनिष्ठ व्यापारिक संबंधों की सूचना किस पुरा स्थल की खुदाइयों से प्राप्त होती है? बताइए दोस्तों। ईसा की प्रारंभिक शताब्दियों में भारत तथा रोम के बीच घनिष्ठ व्यापारिक संबंधों की सूचना किस पुरा स्थल की खुदाइयों से प्राप्त होती है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अरिकामेडु। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। तीस नंबर प्रश्न इसमें देखिए, कल्हण द्वारा रचित राज तरंगिणी निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? राज तरंगिणी पुस्तक के रचयिता कौन है? कल्हण। और इसमें दोस्तों कश्मीर के इतिहास की जानकारी मिलती है। Right answer C number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, वराहमिहिर की पंच सिद्धांतिका आधारित है। तो दोस्तों वराहमिहिर की जो वराहमिहिर का एक ग्रंथ है पंच सिद्धांतिका, ये किस पर आधारित है? ये आधारित है दोस्तों यूनानी ज्योतिर्विद्या पर, यूनानी ज्योतिर्विद्या पर। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, किस सुल्तान के बारे में कहा जाता है कि उसने भूमि कर को उत्पादन के 50% तक कर दिया था? किस सुल्तान के बारे में कहा जाता है कि उसने भूमि कर को उत्पादन के 50% तक कर दिया था? राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों इसमें अलाउद्दीन खिलजी। तो इसमें बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, अलाउद्दीन खिलजी। आगे देखिए, इसमें निम्न में से किस संगीत वाद्य को हिंदू मुस्लिम गान वाद्य का सबसे श्रेष्ठ मिश्रण माना गया है? निम्न में से किस संगीत वाद्य को हिंदू मुस्लिम गान वाद्यों का सबसे श्रेष्ठ मिश्रण माना गया है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों सितार। ठीक है, सितार वाद्य यंत्र को सबसे श्रेष्ठ मिश्रण माना गया है हिंदू मुस्लिम गान गान का। तो इसमें right answer D number option हो जाएगा, सितार। आगे देखिए, निम्नलिखित में से किस प्रथा की शुरुआत राजपूतों के समय हुई थी? दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पर देखिए, इसमें जोहर प्रथा है, ये राजपूतों के समय प्रारंभ हुई थी। C number option right answer. आगे देखिए, सभी भक्ति संतों के मध्य एक समान विशेषता थी कि उन्होंने, सभी भक्ति संतों के मध्य एक समान विशेषता थी कि उन्होंने उन्होंने अपनी वाणी को उसी भाषा में लिखा जिसे उनके भक्त समझते थे। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, प्रांतों में द्वैत शासन प्रणाली किस अधिनियम के अंतर्गत लागू की गई थी? प्रांतों में द्वैत शासन प्रणाली किस अधिनियम के अंतर्गत लागू की गई थी? राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों अपना इसमें उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी के अधिनियम से। तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें निम्न में से भारत में उन्नीसवीं शताब्दी में पड़े किस अकाल को प्रकोप का समुंदर यानी कि सी ऑफ क्लेमिटी कहा गया है? बताइए, भारत में उन्नीसवीं शताब्दी में पड़े किस अकाल को प्रकोप का समुद्र यानी कि सी ऑफ क्लेमिटी कहा गया है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों उड़ीसा अकाल अठारह सौ छियासठ सड़सठ। दोस्तों अठारह सौ छियासठ के उड़ीसा अकाल ने भारत के पूर्वी तट पर मद्रास प्रेसिडेंसी के उत्तर वाले क्षेत्र को प्रभावित किया। यह, यह क्षेत्र है वो एक लाख अस्सी हजार वर्ग मील का था। इसकी आबादी करीबन चार करोड़ पिचहत्तर लाख थी।
तब तक दोस्तों इस उड़ीसा में 10 लाख लोग भूखमरी और महामारी से मर चुके थे। दो वर्षों में पूरे क्षेत्र में दोस्तों करीबन 40 से 50 लाख लोग हैं वो अकाल से मारे गए थे। उड़ीसा अकाल याद रखना अठारह सौ छियासठ सड़सठ, जिसे प्रकोप का समुद्र कहते हैं। डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, निम्नांकित में निम्नांक निम्नांकित घटनाओं में से कौन सी घटना कालक्रम के अनुसार तीसरे स्थान पर आती है? तो कालक्रम के अनुसार तीसरे स्थान पर कौन सी घटना आती है? चंपारण आंदोलन, आप सभी को पता होगा दोस्तों, चंपारण आंदोलन है ये उन्नीस सौ सत्रह में हुआ था, ठीक है। असहयोग आंदोलन ये भी सभी को पता होगा दोस्तों, 1920 में हुआ था, ठीक है। और भारत छोड़ो आंदोलन ये 1942 में हुआ था और दांडी मार्च है ये 1930 में हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पे 1930 ये तीसरे नंबर पर आएगा, दांडी मार्च इसका राइट आंसर हो जाएगा, डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर, ठीक है। आगे देखिए, इसमें भारत में पशुपालन का प्राचीनतम साक्ष्य एवं महासतियों का टीला निम्न में से किस स्थल से मिला है? तो कौन से स्थल से मिला है? तो ये मिला है दोस्तों बागौर से। राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर, बागौर भीलवाड़ा से। आगे देखिए, किस शिलालेख से पता चलता है कि राजस्थान का इतिहास आर्यों के आगमन से शुरू होता है? किस शिलालेख से पता चलता है कि राजस्थान का इतिहास आर्यों के आगमन से शुरू होता है? राइट आंसर हो जाएगा वो है घोसुंडी शिलालेख है। ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ये आपको इसमें याद रखना है। दोस्तों घोसुंडी शिलालेख को हाथीबाड़ा घोसुंडी शिलालेख भी बोलते हैं, ठीक है। यानी कि आप इसको घोसुंडी शिलालेख भी बोल सकते हैं और हाथीबाड़ा शिलालेख भी बोल सकते हैं। यह राजस्थान के चित्तौड़गढ़ के पास शिलालेख है और यह संस्कृत भाषा में है और इसकी लिपि है वो ब्राह्मी है, ठीक है। और ये दोस्तों संस्कृत में प्राचीनतम शिलालेख है, ये आपको इसमें याद रखना है। नागरी गांव में ये प्राप्त हुआ है जो चित्तौड़गढ़ से कुछ ही दूरी पर ये स्थित है। Right answer A number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, वर्तमान में राजस्थान में कुल कितने नगर निगम हैं? तो बताइए कुल कितने नगर निगम है राजस्थान में? राइट आंसर क्या हो जाएगा इसमें? वो है दोस्तों राजस्थान में कुल सात नगर निगम है। कितने नगर निगम है? सात नगर निगम। नगर परिषद कितनी है? चौंतीस नगर परिषद है। कुल नगर निकाय कितने हैं? तो एक सौ अट्ठासी नगर निकाय हैं, याद रखना। तो इसमें right answer A number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, किसी राज्य के राज्य मुख्य सूचना आयुक्त को शपथ दिलाई जाती है। बताइए राज्य मुख्य सूचना आयुक्त को शपथ है वो कौन दिलाता है? राइट आंसर हो जाएगा वो है राज्यपाल दिलाता है। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, राज्यपाल दिलाता है।
आगे देखिए, डाकण प्रथा मनुष्य रूप में किस जाति में पाई जाती थी? डाकण प्रथा मनुष्य रूप में किस जाति में पाई जाती थी? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों भील व मीणा में। ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, भील व मीणा में। आगे देखिए, वह कौन सी प्रथा है जिसमें पत्नी अपने पति को छोड़कर किसी अन्य पुरुष के साथ रह सकती है? वह कौन सी प्रथा है जिसमें पत्नी अपने पति को छोड़कर किसी अन्य पुरुष के साथ रह सकती है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों अपना इसमें नाता। कौन सी प्रथा है वो? नाता प्रथा है। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, उन्नीस सौ चौंतीस में स्थापित मारवाड़ प्रजामंडल के अध्यक्ष कौन थे? उन्नीस सौ चौंतीस में स्थापित मारवाड़ प्रजामंडल के अध्यक्ष कौन थे? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों भंवरलाल सर्राफ। बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, भंवरलाल सर्राफ। आगे देखिए, प्रजामंडल आंदोलन के दौरान जोधपुर जेल में अव्यवस्था व अन्याय के विरुद्ध भूख हड़ताल करने के कारण स्वास्थ्य खराब हो जाने से जून 1942 में किस स्वतंत्रता सेनानी की मृत्यु हो गई? प्रजामंडल आंदोलन के दौरान जोधपुर जेल में अव्यवस्था व अन्याय के विरुद्ध भूख हड़ताल करने के कारण स्वास्थ्य खराब हो जाने से जून 1942 में किस स्वतंत्रता सेनानी की मृत्यु हो गई? राइट आंसर हो जाएगा Bal Mukund Bissa. B number option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, ग्यारहवीं सदी में निर्मित डोड परमारों द्वारा निर्मित दुर्ग निम्न में से कौन सा है? डोड परमारों द्वारा निर्मित दुर्ग कौन सा है जिसका निर्माण ग्यारहवीं सदी में किया गया था? राइट आंसर हो जाएगा गागरोन दुर्ग। डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, गागरोन दुर्ग। आगे देखिए, मेहरानगढ़ दुर्ग के संदर्भ में सही है तथ्य है। मेहरानगढ़ दुर्ग के संदर्भ में सही तथ्य कौन सा है? सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें। दोस्तों देखिए, यह मयूर आकृति से बना हुआ है, बिल्कुल सही है। इसकी स्थापना मई चौदह सौ उनसठ को राव जोधा ने की, बिल्कुल सही है। इसमें महाराजा मान सिंह द्वारा स्थापित पुस्तक प्रकाश नामक पुस्तकालय है, बिल्कुल सही है। इस दुर्ग की नींव में बाम्बी जाति के राजिया नामक व्यक्ति की जिंदा बलि दी गई थी, बिल्कुल सही है। ये सारे सही है। कूट भाषा में इसका सही उत्तर हो जाएगा सभी सही है। डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, बैसाख कृष्ण तृतीया को कौन सा त्योहार मनाया जाता है? राइट आंसर हो जाएगा त्योहार मनाया जाता है दोस्तों आखा तीज, जिस दिन सर्वाधिक बाल विवाह होता है। आगे देखिए, सीताबाड़ी में किस जनजाति से संबंधित मेला भरता है? तो सीताबाड़ी बारह, ठीक है, और इसमें सहरिया जनजाति का मेला भरता है। राइट आंसर इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, इसमें निम्न में से कौन सा कूट सुमेलित नहीं है? एक तरफ लेखक है तो दूसरी तरफ रचना है। हरिभद्र सूरी दोस्तों इस इन्होंने धूर्ताख्यान नामक ग्रंथ की रचना की, बिल्कुल सही है। उद्योधन सूरी ने कुवलयमाला ग्रंथ की रचना की, बिल्कुल सही है। जिनेश्वर सूरी, यहाँ पे माधवानल काम कंदला, ये दोस्तों जिनेश्वर सूरी है वो गलत दे रखा है यहाँ पे। यहाँ पे मैं आपको बता दूं दोस्तों, जो माधवानल काम कंदला नामक ग्रंथ की जो रचना है वो आलम ने की थी। किसने की थी? आलम ने की थी। यहाँ पर जिनेश्वर सूरी गलत दे रखा है। और पद्मनाभ ने का-, कानड़दे प्रबंध की रचना की, ये भी बिल्कुल सही है। C number option right answer हो जाएगा। आगे देखिए, निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? कौन सा कथन इसमें सत्य है वो यहाँ पर अपने को बताना है। तो यहाँ पर देखिए, केसरी सिंह बारहठ द्वारा रचित प्रमुख रचनाओं में प्रताप चरित्र, दुर्गादास चरित्र और रूठी रानी आदि हैं, बिल्कुल सही है। वंश भास्कर, बलवंत विलास, छंदमुख और वीर सतसई आदि रचनाएं सूर्यमल मिश्रण द्वारा रचित हैं, बिल्कुल सही है। रुक्मणी हरण व नागदमन डिंगल ग्रंथों की रचना ईडर नरेश राव कल्याणमल के आश्रित कवि सैयाजी झूला द्वारा की गई, बिल्कुल सही है। यहाँ पे दोस्तों सारे कथन सत्य हैं, तो इसमें डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राज्य में निम्न संतों में से निर्गुण भक्ति के उपासक नहीं थे। राज्य के निम्न संतों में से निर्गुण भक्ति के उपासक नहीं थे। राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें मीराबाई। डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, मीराबाई। आगे देखिए, वह दो कौन से लोक देवता थे जो अमीरों से धन लूटकर गरीबों व जरूरतमंदों को बांट देते थे? वह दो कौन से लोक देवता थे जो अमीरों से धन लूटकर गरीबों व जरूरतमंदों को बांट देते थे? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें डूंगर जी और जंवार जी। तो इसमें डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्न में से कौन राणा कुंभा से संबंधित नहीं है? राणा कुंभा से संबंधित कौन नहीं है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों अपना इसमें कालभोज। ठीक है, ये दोस्तों कालभोज है, ये राणा कुंभा से संबंधित नहीं है। बाकी कानाव्यास, मंडन और कवि महेश, ये तीनों दोस्तों कुंभा के दरबार में थे। तो इसमें डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, बीकानेर के महाराजा राय सिंह से संबंधित तथ्य हैं, अपने को बताना है कि कौन सा तथ्य सही है। ठीक है, बीकानेर महाराजा गंगा सिंह की बात हो रही है, तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, राय सिंह बीकानेर का प्रथम शासक था जिसने महाराजा धीराज की उपाधि धारण की। ठीक है, बिल्कुल सत्य साहब, महाराजाधिराज की उपाधि धारण की। आगे देखिए, अकबर ने राय सिंह की सेवाओं से प्रसन्न होकर उन्हें भटनेर की जागीर प्रदान की, बिल्कुल सही है। राय सिंह ने मुगल सम्राट अकबर एवं जहांगीर को अपनी अमूल्य सेवाएं प्रदान की, बिल्कुल सही है, तीनों कथन सही है। चौथा देखिए, डॉक्टर दशरथ शर्मा ने राय सिंह को राजपूताने का कर्ण कहा गया है। तो दोस्तों ये राजपूताने का कर्ण है, ये राय सिंह को किसने कहा था? मुंशी देवी प्रसाद ने। दशरथ सिंह है वो गलत दे रखा है यहाँ पे, तो इसमें पहला, दूसरा और तीसरा कथन सत्य है, तो इसमें ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राजस्थान का पहला रोपवे किस जिले में प्रारंभ किया गया है? तो राजस्थान का पहला रोपवे ये दोस्तों जालोर जिले में प्रारंभ किया गया है। डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ये तो आप सभी को पता होगा दोस्तों। देखिए अगर मैं यहाँ पे बताऊं तो दोस्तों 800 मीटर लंबाई है सुंधा माता जालोर में जो रोपवे लगा है उसकी, ठीक है। और ये दोस्तों 20 दिसंबर 2006 को प्रारंभ हुआ था, तो इसमें डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्न में से कौन सा युग्म स्थापत्य पर्यटन व उनकी अवस्थिति के संदर्भ में सुमेलित नहीं है? ठीक है, तो कौन सा इसमें सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर देखिए, नंदनी माता तीर्थ, छींच माता, केल, केला पानी, कालिंजरा, प्रतापगढ़, ये सारे के सारे स्थान प्रतापगढ़ में है? नहीं, बांसवाड़ा में है। ये गलत दे रखा है यहाँ पे, तो अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। अब्दुल्ला खां का मकबरा, घोड़े की मजार, चश्मा नूर, अजमेर, ये बाकी सारे सही है इसमें। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ये सुमेलित नहीं है। आगे देखिए, तराइन के प्रथम युद्ध में मोहम्मद गोरी को घायल करने वाला पृथ्वीराज चौहान का दिल्ली सामंत कौन था? बताइए। तराइन के प्रथम युद्ध में मोहम्मद गोरी को घायल करने वाला पृथ्वीराज चौहान का दिल्ली सामंत कौन था? तो वो था दोस्तों गोविंद राज। बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, गोविंद राज। नेक्स्ट आगे देखिए, इसमें संविधान के निम्न में से किस अनुच्छेद के तहत प्रदेश में राज्य वित्त आयोग का गठन का प्रावधान किया गया है? राज्य वित्त आयोग का गठन का जो प्रावधान है ये प्रावधान किया गया है दोस्तों इसमें अनुच्छेद दो सौ तिरालीस मई के तहत और अनुच्छेद दो सौ तिरालीस झ के तहत। तो इसमें right answer D number option सही उत्तर हो जाएगा, इसमें ए तथा सी दोनों के तहत। आगे देखिए, निम्न में से कौन सी योजना राजस्थान में वित्तीय समावेश और महिला सशक्तिकरण से संबंधित है? तो कौन सी योजना है? तो वो योजना है दोस्तों भामाशाह योजना। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, भामाशाह योजना। आगे देखिए, राजस्थान के एकीकरण के प्रथम चरण का नाम है मत्स्य संघ रखने का सुझाव किसने दिया? राजस्थान के एकीकरण के प्रथम चरण का नाम है मत्स्य संघ रखने का सुझाव किसने दिया? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों श्री के एम मुंशी ने दिया था।
तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए इसमें जयपुर ब्लू पॉटरी के लिए प्रसिद्ध है, यह चित्रकारी किन बर्तनों पर की जाती है? तो दोस्तों ये चित्रकारी है ये चीनी मिट्टी के बर्तनों पर की जाती है ब्लू पॉटरी। राइट आंसर हो जाएगा इसमें ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए धींगा गंवर बेतमार मेला कब और कहाँ लगता है? धींगा गंवर बेतमार मेला कब और कहाँ लगता है? यह लगता है दोस्तों वैशाख कृष्ण तृतीया को जोधपुर में लगता है। वैशाख कृष्ण तृतीया को जोधपुर में लगता है। आगे देखिए सिरावन से तात्पर्य है, और ये काफी बार ये प्रश्न परीक्षा में पूछा जा चुका है। सिरावन से तात्पर्य है तो दोस्तों यहाँ पे देखिए ग्रामीण क्षेत्र में कृषकों का जो सुबह का भोजन है उसको बोलते हैं सिरावन। तो इसमें right answer B number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए राजस्थान के वे संत कौन हैं जो राजस्थान छोड़कर बनारस गए और रामानंद के शिष्य बन गए? इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें संत धन्ना जी। संत धन्ना जी हैं, ये राजस्थान छोड़कर बनारस गए और रामानंद जी के शिष्य बन गए। डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए राजस्थान में सर्वाधिक पर्यटक किन स्थलों को देखने आते हैं? राजस्थान में सर्वाधिक पर्यटक किन स्थलों को देखने आते हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें ऐतिहासिक स्थल। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ऐतिहासिक स्थल। आगे देख आगे देखिए हटुंडी अजमेर में गांधी आश्रम की स्थापना किसने की थी? हटुंडी अजमेर में गांधी आश्रम की स्थापना किसने की? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों हरिबाबू उपाध्याय ने की थी। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा हरिबाबू उपाध्याय। आगे देखिए किस क्रमांक में मधु प्लस आचार्य की संधि है? मधु प्लस आचार्य यानी कि मध्वाचार्य। और इसमें आप सभी को पता है यरलवे के आगे अगर आधा कटा हुआ अक्षर आ जाए तो उसमें यण संधि का प्रयोग होता है, तो इसमें मध्वाचार्य इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए इसमें चराचर सामासिक पद का समास विग्रह और समास का नाम क्या है? चराचर। दोस्तों अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इसमें चर और अचर का नाम आ रहा है, ठीक है, और इसमें द्वंद्व समास का प्रयोग हुआ है। राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट आगे देखिए बिला वजह में उपसर्ग है, तो दोस्तों बिना सॉरी बिला वजह में उप, उपसर्ग है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है इसमें बिला उपसर्ग है इसमें, तो इसमें ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर है। आगे देखिए उपनिषद शब्द में एक प्रत्यय लगाने पर कौन सा शब्द बनता है? तो दोस्तों इसमें शब्द बनता है कौन सा?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है औपनिषदिक शब्द बनता है। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, एक तो है इसमें गेय और एक है गेय, शब्द युग्म का सही अर्थ है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों गेय का मतलब गाने योग्य और गेय का मतलब होता है जानने योग्य। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, मौखिक का सही विलोम है। मौखिक का सही विलोम क्या है? राइट आंसर हो जाएगा वो है लिखित। ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा लिखित। आगे देखिए, निम्न शब्दों में से केवल एक शब्द की वर्तनी अशुद्ध है। निम्न शब्दों में से केवल एक शब्द की वर्तनी, सॉरी, केवल एक शब्द की वर्तनी शुद्ध है, तो अपने को सही उत्तर चुनना है। तो आप सभी को पता है उज्जवल के अंदर दोनों जो है क्या होते हैं, आधे आधे आते हैं, ठीक है। तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा इसमें आ, सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, पदक्रम, पदक्रम की दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? पदक्रम की दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो दोस्तों इसमें देखिए, प्रधानमंत्री के साथ तीन मंत्री और चार सांसद थे। प्रधानमंत्री के साथ तीन मंत्री और चार सांसद थे, ये वाक्य है वो शुद्ध वाक्य है। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, किसी वस्तु को प्राप्त करने की तीव्र इच्छा वाक्य के लिए एक शब्द होगा। राइट आंसर हो जाएगा इसमें वो है अभिप्सा। C number option right answer हो जाएगा अभिप्सा। आगे देखिए, इसमें जस्टिफिकेशन का हिंदी परिभाषिक पर्याय है तो वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों इसमें औचित्य। बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा औचित्य। आगे देखिए, अपनी अकुशलता छिपाने के लिए बहाने बनाने का भावार्थ व्यक्त करने वाली लोकोक्ति है। अपनी अकुशलता छिपाने के लिए बहाने बनाने का भावार्थ व्यक्त करने वाली लोकोक्ति है तो वो कौन सी लोकोक्ति है? तो वो है नाच न जाने आंगन टेढ़ा, ठीक है। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि बहाना बनाना। आगे देखिए, अब ये इंग्लिश के क्वेश्चन आ गए दोस्तों, सिनोनिम के क्वेश्चन है। सबसे पहले दो क्वेश्चन समानार्थक शब्द से संबंधित है। यहाँ पे दोस्तों देखिए, साइनोप्सिस, साइनोप्सिस का मतलब क्या होता है पता होना चाहिए आप सभी को। साइनोप्सिस का मतलब होता है दोस्तों इसमें क्या, तो दोस्तों इसका मतलब होता है सार। क्या होता है? सार। और इसी का दोस्तों अगर अपन समानार्थक शब्द देखें सिनोनिम, यानी कि देखिए समरी, समरी का मतलब भी क्या होता है? सार होता है, ठीक है। तो इसमें C number option right answer हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, टुमअप, टुमअप का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है दोस्तों बढ़ाना। क्या होता है? बढ़ाना, ठीक है।
और इसका जो दोस्तों सो अप, ठीक है, इसका भी मतलब होता है दोस्तों बढ़ाना या दोस्तों उगाड़ना, ठीक है। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए यहाँ पे अपने को दोस्तों इसमें करेक्ट सेंटेंस है वो यहाँ पर बताना है, ठीक है, यानी कि कौन से सेंटेंस, कौन सा सेंटेंस है वो इसमें सही है। यहाँ पे देखिए this is one of the most improvement inventions of this country, ये वाक्य पूरी तरह शुद्ध है तो इसमें नो करेक्शन रिक्वायरमेंट आएगा। डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर है। इसमें देखिए the author had been left the auditorium before the audience stood up, तो इसमें इसका राइट आंसर आ जाएगा दोस्तों, इसमें हैड लेफ्ट आएगा। इसमें हैड बीन है ना, हैड बीन लेफ्ट दे रखा है तो इसमें सिर्फ हैड आएगा, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर, बीन नहीं आएगा इसमें। अब यहाँ पे देखिए करेक्ट एंटोनियम विलोम शब्द अपने को यहाँ पर बताना है, तो यहाँ पे देखिए क्राउडेड, क्राउडेड का मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब होता है दोस्तों भीड़, क्या होता है भीड़। और यहाँ पे देखिए डेजर्टेड, डेजर्टेड का मतलब क्या होता है सुनसान, तो इसका ये क्या हो गया विलोम शब्द हो गया ना, एक तरफ भीड़ है तो एक तरफ सुनसान है, तो इसमें डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए कॉमिक, कॉमिक का मतलब होता है दोस्तों हास्य, जैसे कोई अपन जोक सुनाते हैं तो आ, वो जोक क्या होता है हास्य जोक होता है, ठीक है। और दोस्तों इसका जो विलोम हो जाएगा वो हो जाएगा दोस्तों इसमें देखिए ट्रेगिक, ट्रेगिक का मतलब क्या होता है दुखद, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। ये तीन प्रश्न पैसेज से संबंधित आएंगे, जो आप पैसेज पढ़ेंगे तो आपके ये तीन प्रश्न ऑटोमेटिक सही हो जाएंगे। अब ये दोस्तों इडम और फ्रेज से संबंधित दो प्रश्न पूछे जाएंगे, यानी कि लोकोक्ति एवं मुहावरे से संबंधित। यहाँ पे देखिए दोस्तों 89 नंबर प्रश्न है, to build a castle in the air, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा दोस्तों इसमें दोस्तों live in dream, D number option सही उत्तर है। आगे देखिए ये देखिए लाइव वायर, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो है दोस्तों अपना इसमें देखिए एजिल एंड अलर्ट, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। इक्यानवे नंबर का प्रश्न है। अब देखिए अपने रीजनिंग और मैथ के क्वेश्चन स्टार्ट हो चुके हैं। देखिए सही विकल्प चुनना है, तैराक स्विमिंग पूल ट्रैक। तो यहाँ पर देखिए जिस प्रकार तैराक स्विमिंग पूल में तैरता है ठीक उसी प्रकार ट्रैक पर कौन दौड़ता है, धावक दौड़ता है, तो इसमें right answer C number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें प्रश्नवाचक चिन्ह पर बताना है यहाँ पर क्या आएगा, तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा देखिए ई एफ एक क्या हुआ है प्लस हुआ है साहब, ठीक है।
जी और आई में इसमें एच आई, इसमें प्लस के दो हुआ है, ठीक है, और आई और एल में इसमें दोस्तों प्लस के तीन हुए हैं, ठीक है, और के और ओ में इसमें दोस्तों प्लस के चार हुए हैं। ठीक उसी प्रकार एफ के बाद में क्या आएगा, एफ के बाद में F G H I J, ठीक है, तो यहाँ पे जे आएगा, तो जी जे किसमें है, जी जे दोनों के अंदर है। आगे देखिए इसमें जे के अंदर अपने को तीन जोड़ेंगे तो जे के अंदर तीन जोड़ेंगे तो क्या आएगा, तो ये आएगा दोस्तों इसमें एम, तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा जी जे एम पी, ठीक है। आगे देखिए इसमें दोस्तों निम्न संख्या श्रृंखला में से गलत कौन है। यहाँ पर देखिए दोस्तों एटी नाइन सॉरी आठ सौ बानवे, चार सौ पैंतालीस, दो सौ बीस, एक सौ आठ, बावन, चौबीस, दस। सीधा सा मैं आपको यहाँ पे बताऊं तो दोस्तों देखिए आठ सौ बानवे में से चार घटा दीजिए, आठ सौ बानवे में से चार घटाए तो कितने बचे, तो दोस्तों इसमें देखिए गलत संख्या अपने को ज्ञात करनी है, ठीक है। आठ सौ बानवे में से चार घटाए तो कितने बचे, आठ सौ अट्ठासी, और आठ सौ अट्ठासी में दो का भाग दिया तो कितने आए, चार सौ चौवालीस। ठीक उसी प्रकार दोस्तों चार सौ चौवालीस में से अपन ने चार घटाए तो कितने बचे, चार सौ चालीस, और चार सौ चालीस में दो का भाग दिया तो कितना आ गया, दो सौ बीस, तो यहाँ पे दो सौ बीस आ गया। ठीक उसी प्रकार सब में से चार चार माइनस करने हैं और दो का भाग देना है। यहाँ पे चार सौ पैंतालीस दे रखा है, यहाँ पे आना चाहिए था चार सौ चौवालीस, ठीक है। तो अपना इसमें गलत संख्या कौन सी है, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए श्रृंखला पूरी कीजिए। यहाँ पे देखिए सत्यासी, इक्यासी, पिचहत्तर, सिक्सटी नाइन, तिरसठ, यहाँ पे क्या आएगा ये बताना है। देखिए सत्यासी में से इक्यासी गए, कितने का गैप हो रहा है, छः का। वापस वापस छः का गैप हो रहा है, इसमें भी छः का गैप, सभी में छः छः का गैप हो रहा है। तिरसठ में से छः गए तो कितने बचे, सत्तावन, और सत्तावन में से छः गए तो कितने बचे, इक्यावन। तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे अपने को लुप्त संख्या है वो ज्ञात करनी है। सीधा सा मैं यहाँ पे आपको बताऊं तो देखिए दोस्तों आठ है दे रखा है यहाँ पे, आठ और दो दस, यानी कि क्या हुआ, दो प्लस हुआ। इधर क्या हुआ, चार प्लस हुआ। इधर क्या होगा, इधर छः प्लस कर दीजिए, चौदह और छः कितने होते हैं, बीस। तो अपना इसमें right answer A number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए 96 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए पता चल गया होगा एक का क्यूब कितना होता है, एक ही होता है। दो का क्यूब कितना होता है, आठ होता है। तीन का क्यूब कितना होता है, तो दोस्तों तीन का क्यूब पता होगा आपको सत्ताईस, चार का क्यूब कितना होता है? चौंसठ। तो इसमें right answer B number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, अपना इसमें विषम संख्या है वो यहाँ पर ज्ञात करनी है, ठीक है। विषम संख्या अपने को यहाँ पर क्या करनी है, ज्ञात करनी है, ठीक है। यहाँ पर देखिए दोस्तों संख्या दे रखी है, इसमें देखिए तेरह सात सौ इक्यानवे, ठीक है, तेरह सात सौ इक्यानवे दे रखी है। तो दोस्तों इसमें देखिए तेरह इंटू सात कितने होते हैं, इक्यानवे, क्या होता है तेरह इंटू सात, तेरह सत्ते इक्यानवे, बिल्कुल सही दे रखा है। यहाँ पे तेरह इंटू छः, तेरह इंटू छः करोगे तो अठहत्तर आएंगे ना, बिल्कुल सही है। यानी कि शुरुआत के दो डिजिट उनको आगे वाले संख्या से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको लास्ट वाली दो संख्या है वो ऑटोमेटिक देखने को मिल जाएंगी। यहाँ पे देखिए तेरह चौका बावन है, बावन आना चाहिए था यहाँ पे ए नंबर ऑप्शन में, लेकिन यहाँ पे दे रखा है अट्ठावन, यानी कि ये अन्य से भिन्न है, तो इसमें A number option right answer हो जाएगा। आगे देखिए इसमें दोस्तों देखिए पता चल गया होगा यहाँ पे फोर्टी नाइन दे रखा है, ठीक है, और बाकी सारे की देखिए इसमें सॉरी देखिए नौ, ठीक है, उनचास, ठीक है, और इसमें दस, टोटल करके देख लीजिए दोस्तों, इसमें इसमें ग्यारह हो जाएगा, इसमें नौ हो जाएगा, और इसमें चार और नौ कितने होते हैं तेरह, और इसमें नौ और एक दस, दस, तो इसमें भी ये विषम संख्या में आ रहा है। सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इन संख्याओं का योग करना है, बाकी तीन है वो विषम संख्या में हो रहा है और ये सम संख्या में हो रही है। C number option right answer हो जाएगा। ये क्वेश्चन आप कर सकते हैं आसानी से, ये भी कर लोगे आप। ये कुछ कथन निष्कर्ष से संबंधित प्रश्न है, जैसे कि मैं यहाँ पे बता दूं, कथन में देखिए सजातीय ध्रुव एक दूसरे को विकर्षित करते हैं, विजातीय ध्रुव एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। धारणाएं देखिए, सजातीय ध्रुव की चुंबकीय वस्तु एक दूसरे को विकर्षित करती है, बिल्कुल सही है। विपरीत प्रकृति के व्यक्ति अधिक अक्षुण्ण रहते हैं, ये भी बिल्कुल सही है। दोनों ही धारणाएं हैं वो अंतर्निहित है, तो इसमें डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ये आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। ये देखिए एक सौ दो नंबर का प्रश्न कथन, क्या ग्रामीण क्षेत्रों में कुटीर उद्योग को प्रोत्साहित किया जाना चाहिए? ठीक है, कथन देखिए, हाँ ग्रामवासी सर्जनात्मक होते हैं।
ठीक है, और हाँ यह कुछ हद तक बेरोजगारी की समस्या को दूर करने के लिए, दूर करने में सहायता करेगा। दोस्तों इसमें देखिए सर्जनात्मक है वो इसमें गलत दे रखा है, ठीक है, दूसरा पार्ट है वो इसमें सही है, तो इसमें केवल और केवल बी नंबर का ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बाकी कार्रवाइयाँ हैं ये आप कर सकते हैं। मैं आपको दोस्तों यहाँ पे डायरेक्ट ये देखिए इसमें निम्नांकित चित्र में से वर्गों की संख्या कितनी है, तो ये बता सकते हैं आप कितने वर्गों की संख्या है। जो रीजनिंग और मैथ के क्वेश्चन हैं वो आपको थोड़े से हल करने ही पड़ेंगे। बाकी जीके के क्वेश्चन तो है कि आपको ऑटोमेटिक पता चल जाएगा कि आता कि नहीं आता। ठीक है, यहाँ पे देखिए चित्रों में वर्गों की संख्या कितनी है वो यहाँ पर अपने को बताना था। तो दोस्तों इसमें मैं बता दूं एक घटक वाले कितने हैं, नौ, ठीक है, दो घटक वाले कितने, सॉरी चार घटक वाले कितने हैं, तो चार घटक वाले देखिए चार हैं, ठीक है, ये तो कितने हैं, नौ और चार तेरह, और नौ घटक वाला कितना है, एक, तो नौ और चार तेरह और एक चौदह, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे मैं आपको डायरेक्ट लेके चलता हूँ ये कंप्यूटर के अंदर। डॉट कॉम डोमन डोमेन है, ये किसका उदाहरण है, तो दोस्तों ये उदाहरण है किसका, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये उदाहरण है दोस्तों वाणिज्यिक डोमेन का, तो इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए आईएसपी पूरा नाम क्या है, आईएसपी का पूरा नाम क्या है, राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, तो इसमें ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए पहली पीढ़ी का कंप्यूटर इनमें से किस पर आधारित था, राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों वैक्यूम ट्यूब और चुंबकीय ड्रम पर आधारित था, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट आगे देखिए किसी एक प्रोग्राम से दूसरे प्रोग्राम पर जाने हेतु दबाया जाता है, राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अल्टर प्लस टेब दबाया जाता है। आगे देखिए स्क्रीन रेजुलेशन का प्रयोग किया जाता है, स्क्रीन रेजुलेशन का प्रयोग किया जाता है तो ये डिस्प्ले के रूप में परिवर्तित करने हेतु किया जाता है, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए सॉफ्टवेयर का एक ऐसा प्रकार है, सॉरी सॉफ्टवेयर का एक प्रकार है जिसे अंतिम प्रयोगकर्ता के रूप में वर्णित किया जाता है, राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए किसी डॉक्यूमेंट में कोई टेक्स्ट ढूँढने हेतु संक्षिप्त कुंजी प्रयोग होती है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है control plus F, A number का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए यूजर फ्रेंडली निकाय है, यूजर फ्रेंडली निकाय है तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा पूर्णतः कॉमन हो रहा है, ठीक है, डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इनमें से कौन है वो फिश कलेक्शन के ऑप्शन माइक्रोसॉफ्ट क्लिप ऑर्गेनाइजर में नहीं है, निम्न में से कौन ऑफिस कलेक्शन के ऑप्शन माइक्रोसॉफ्ट क्लिप ऑर्गेनाइजर में नहीं है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों कॉम्पैक्ट नहीं है, डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, ओपन ऑफिस प्रेजेंटेशन में ऑथर्स नेम डालने का सही क्रम क्या है? तो ऑथर्स नेम डालने का सही क्रम है वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों इंसर्ट फील्ड्स ऑथर। तो इसमें सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, टेब बटन का प्रयोग किया जाता है, टेब बटन का प्रयोग किया जाता है तो ये किया जाता है दोस्तों इसमें बताइए। तो दोस्तों टेब बटन का प्रयोग देखिए कर्सर को एक निश्चित दूरी तक कुदाने के लिए, टेब, टेबल या एक्सेल में एक खाने से दूसरे खाने में जाने के लिए, के लिए डायलॉग बॉक्स में विकल्प, विकल्पों के चयन में इनमें से सही उत्तर चुने। राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक दो तीन। तो इसका right answer D number option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें कंप्यूटर रैम क्या है? कंप्यूटर रैम क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है मेमोरी, डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, इनमें से कौन सा ऑप्टिकल डिस्क का उदाहरण है? ऑप्टिकल डिस्क का उदाहरण कौन सा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों डीवीडी, ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा डीवीडी। आगे देखिए, अवांछित और अनचाही ईमेल कहलाती है, तो ये कहलाती है दोस्तों इसमें स्पैम, ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा स्पैम। आगे देखिए, निम्नलिखित कथनों में से असत्य कथन है, तो असत्य कथन कौन सा है? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, सी आर टी मॉनिटर सबसे अधिक पतला मॉनिटर है, गलत है। डॉट मैट्रिक्स सर्वाधिक गति वाला कंप्यूटर है, ये गलत हो जाएगा। बाकी और तीन दोनों है वो इसमें सत्य है, ठीक है। तो यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर ए और बी दोनों असत्य कथन है। तो दोस्तों ये मैंने आज आपको दस नंबर का मॉडल पेपर है वो कंप्लीट करवा दिया है। प्रश्न आपको कैसे लगे कमेंट में ज़रूर बताएं और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।